Hello friends, welcome to our YouTube channel तैयारी beginners की। तो इवनिंग के साथ साथ हम CTET 2020 के लिए इम्पोर्टेंट EVS का वीडियो लेकर आ गए हैं, तो आप लोग ध्यान से देख लीजिएगा, नोट कर सकते हैं नोट कर लीजिएगा, अगर नोट नहीं कर सकते तो टू टाइम्स वीडियो वॉच कर लीजिएगा कम से कम, जिससे आपको पूरी तरह से याद हो जाए। ओके, तो क्वेश्चंस आज के देख लेते हैं क्या क्या रहेंगे। आज क्या है कि हमें पहले से ही टिक लगा दी, क्योंकि जब पीडीएफ जाता है ना आपके पास तो उसमें आंसर्स नहीं लगे होते हैं, तो ये होता है कि आंसर्स नहीं लगे हुए तो आंसर कभी-कभी भूल जाते हैं, इसलिए हमने आंसर्स लगा दिए हैं आज। विज्ञान की पाठ्यपुस्तक से छात्र कर सकते हैं कक्षा कार्य, गृह कार्य, पुनरावृत्ति, उपरोक्त सभी। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो जो हो जाएगा वो आपको दिखाई दे रहा ही है कि डी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विज्ञान में पाठ्यपुस्तक के प्रयोग से छात्रों में जागृत होता है आत्मविश्वास, स्वशिक्षा का दृष्टिकोण, उचित दृष्टिकोण, उपरोक्त सभी। तो डी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विज्ञान की पाठ्यपुस्तक में आवश्यक है चित्र, रेखा चित्र, ग्राफ, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विज्ञान में पाठ्यपुस्तक के प्रयोग से छात्रों में कौन सा विकास होता है? ए ऑप्शन है मानसिक विकास, तो इसका ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। विज्ञान में पाठ्यपुस्तक से प्रयोग के प्रयोग से छात्रों में मानसिक विकास होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण अध्ययन शिक्षण में पाठ्यपुस्तक की भाषा होनी चाहिए। ए ऑप्शन है सरल, बी ऑप्शन है शुद्ध, सी ऑप्शन है बोधगम्य, डी ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो क्या होगा, वो हो जाएगा उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परंपरागत सहायक सामग्री है। ए ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो ए ऑप्शन इसका क्या है, श्यामपट्ट, बी ऑप्शन है तालिकाएं, सी ऑप्शन है पत्रिकाएं, डी ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो सहायक सामग्री क्या क्या होती है, श्यामपट्ट, तालिकाएं, पत्र पत्रिकाएं, उपरोक्त सभी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण अध्ययन शिक्षण में बुलेटिन बोर्ड व फ्लेनल बोर्ड है। तो ए ऑप्शन है दृश्य साधन, और इसका जो बिल्कुल करेक्ट आंसर है वो दृश्य साधन ही है। पर्यावरण शिक्षण में बुलेटिन बोर्ड और फ्लेनल बोर्ड क्या है, ये दृश्य साधन है, मतलब देखने के ये साधन है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण अध्ययन शिक्षण में मूल्यांकन का उद्देश्य है। ए ऑप्शन है विश्वसनीय जानकारी, बी ऑप्शन है अधिगम प्रक्रिया में सुधार, सी ऑप्शन है पाठ्य पुस्तक की उपयुक्तता, डी ऑप्शन है उपयुक्त सभी। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा डी ऑप्शन उपयुक्त सभी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण अध्ययन शिक्षण में वस्तुनिष्ठ परीक्षा का प्रकार है। तो अभिज्ञान रूप, बी ऑप्शन है प्रत्यास्मरण रूप, सी ऑप्शन ए व बी दोनों। तो सी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण अध्ययन शिक्षण में निबंधात्मक परीक्षण की विशेषता है। ए ऑप्शन है विस्तृत पाठ्यक्रम पर आधारित, बी ऑप्शन है निर्माण की दृष्टि से सुगम, सी ऑप्शन है भावों का संगठन, डी ऑप्शन है उपयुक्त सभी। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? तो वो हो जाएगा उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण अध्ययन शिक्षण में अच्छे परीक्षण के गुण हैं। ए ऑप्शन है वस्तुनिष्ठता, बी ऑप्शन है वैधता, सी ऑप्शन है सहजता, डी ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो डी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण अध्ययन शिक्षण में निदानात्मक परीक्षणों का मुख्य उद्देश्य शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में है। तो ए ऑप्शन है सुधार लाना, बी ऑप्शन है वृद्धि करना, सी ऑप्शन है गति प्रदान करना, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण अध्ययन शिक्षण में निदानात्मक परीक्षण का उद्देश्य है। ए ऑप्शन है कमजोरियों का पता लगाना, बी ऑप्शन है कमजोरियों को दूर करना, सी ऑप्शन है उपचारात्मक सुझाव देना, डी ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो इसका ए ऑप्शन जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण अध्ययन शिक्षण में पद विश्लेषण किसमें सहायता प्रदान करता है? उपलब्धि परीक्षण में, बी ऑप्शन है परीक्षण पदों के प्रकार निर्धारित करने में, सी ऑप्शन ए व बी दोनों में। तो सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निदानात्मक परीक्षण के निर्माण में कौन सी प्रक्रिया अपनाई जाती है? ए ऑप्शन है नियोजन, बी ऑप्शन है प्रत्यय का विश्लेषण, सी ऑप्शन है प्रश्नों का निर्माण, डी ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो इसका डी ऑप्शन जो हो जाएगा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण अध्ययन में सर्वाधिक उपयोगी विधि है। तो ए ऑप्शन है निरीक्षण विधि, बी ऑप्शन है अभिनय विधि, सी ऑप्शन है खेल विधि, डी ऑप्शन है कहानी विधि। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा निरीक्षण विधि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से पर्यावरण का भौतिक घटक कौन सा है? ए ऑप्शन है जानवर, बी ऑप्शन है पौधे, सी ऑप्शन है भूमि, डी ऑप्शन है मनुष्य। तो सी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपके विचार में क्या पर्यावरण प्रदूषण का कारण गरीबी है? यह प्रश्न प्रश्नों की किस श्रेणी में आता है? ए ऑप्शन है विश्लेषणात्मक प्रश्नों में, बी ऑप्शन है निर्धारणात्मक प्रश्नों में, सी ऑप्शन है जानकारी संबंधी प्रश्नों में, डी ऑप्शन है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो डी ऑप्शन, वो बी ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निर्धारण निर्धारणात्मक प्रश्नों में पर्यावरण का कारण गरीबी है, ये विचार आ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छात्रों में पर्यावरण के प्रति जागरूकता पैदा करने की सिफारिश निम्न में से किसने की थी? राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1968 में, बी ऑप्शन है राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 में, सी ऑप्शन है मुदालियर आयोग ने, डी ऑप्शन है शिक्षा आयोग ने। तो इसका बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 में छात्रों में पर्यावरण के प्रति जागरूकता पैदा करने की सिफारिश की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनौपचारिक पर्यावरण शिक्षा कार्यक्रम में निम्न में से कौन सा संगठन सहायता करता है? ए ऑप्शन है विश्व स्वास्थ्य संगठन, बी ऑप्शन है यूनेस्को, सी ऑप्शन है यूनिसेफ, डी ऑप्शन बी व सी दोनों। तो इसका जो डी ऑप्शन हो जाएगा वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अनौपचारिक पर्यावरण शिक्षा कार्यक्रम में विश्व स्वास्थ्य संगठन और यूनिसेफ दोनों मिलकर सहायता करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरणीय प्रदूषण पर प्रदर्शनी लगाना निम्न में से किस शिक्षण विधि का हिस्सा होगा? ए ऑप्शन है खेल विधि का ये हिस्सा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा मूल्य विज्ञान से संबंधित नहीं है? ए ऑप्शन है पारिवारिक मूल्य जो है विज्ञान से संबंधित नहीं है, बाकी ये बौद्धिक मूल्य, सांस्कृतिक मूल्य, सामाजिक मूल्य विज्ञान से संबंध रखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण अध्ययन शिक्षण के लक्ष्यों और अनुदेशात्मक उद्देश्यों के बीच स्थिति को प्रकट करते हैं। ए ऑप्शन है उद्देश्य, बी ऑप्शन है शिक्षण विधि, सी ऑप्शन है पाठ्यक्रम, डी ऑप्शन है निम्न इनमें से कोई नहीं। तो उद्देश्य जो है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्लूम द्वारा प्रतिपादित वर्गीकरण में अनुदेशात्मक उद्देश्यों का निम्नलिखित में से कौन सा पक्ष नहीं है? ए ऑप्शन है क्रियात्मक पक्ष, बी ऑप्शन है भावात्मक पक्ष, सी ऑप्शन है संज्ञानात्मक पक्ष, डी ऑप्शन है ज्ञानात्मक पक्ष। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो क्या होगा? सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अनुदेशात्मक उद्देश्यों के ज्ञानात्मक पक्ष के अंतर्गत नहीं आता? तो संश्लेषण, प्रयोग और बोध तो इसके अंतर्गत आते हैं, बट की बट आकलन जो है वो इसके अंतर्गत नहीं आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुक्रिया किस पक्ष से संबंधित है? तो अनुक्रिया जो है भावात्मक पक्ष से संबंधित है। हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका, अनुक्रिया किस पक्ष से संबंधित है? तो ये भावात्मक पक्ष से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है वन ट्वेंटी सिक्स, आदेश देना किस पक्ष से संबंधित है? तो ए ऑप्शन है ज्ञानात्मक पक्ष, बी ऑप्शन है भावात्मक पक्ष, सी ऑप्शन है क्रियात्मक पक्ष, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो डी ऑप्शन है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा क्रियात्मक पक्ष से संबंधित नहीं है? तो ए ऑप्शन है शारीरिक योग्यताएं, बी ऑप्शन है मानसिक योग्यताएं, सी ऑप्शन है प्रत्यक्षीकरण योग्यताएं, डी ऑप्शन है कौशलयुक्त अंग संचालन। तो बी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी ज्ञान से संबंधित कार्य प्रक्रिया नहीं है? ए ऑप्शन है रेखांकित करना, बी ऑप्शन है नाम देना, सी ऑप्शन है उत्पादन करना, डी ऑप्शन है व्याख्या करना। तो डी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उद्देश्यों को व्यवहार परक शब्दावली में लिखते समय किस शब्द का प्रयोग नहीं करना चाहिए? परिभाषित करना, बी ऑप्शन है आनंद प्राप्त करना, सी ऑप्शन है पुनरावृत्ति करना, डी ऑप्शन है अंतर स्पष्ट करना। तो इसका जो बी ऑप्शन है बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। उद्देश्यों को व्यवहार परक शब्दावली में लिखते समय आनंद प्राप्त करना शब्द का प्रयोग नहीं करना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा उपागम उद्देश्यों को व्यवहार परक शब्दावली में लिखने से संबंधित नहीं है? तो वो है आर एफ उपागम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी विधि उच्च प्राथमिक स्तर पर विज्ञान शिक्षण के लिए उपयुक्त है? ए ऑप्शन है प्रदर्शन विधि, बी ऑप्शन है समस्या समाधान विधि, सी ऑप्शन है योजना विधि, डी ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो डी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण अध्ययन शिक्षण के लिए सबसे सरल और सस्ती विधि कौन सी है? तो ए ऑप्शन है व्याख्यान विधि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुसंधान विधि के जन्मजात जन्मदाता हैं। ए ऑप्शन है आर्मस्ट्रॉन्ग, और चाँद पर उतरने वाले पहले व्यक्ति भी नील आर्मस्ट्रॉन्ग है, तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोजेक्ट एक समस्या मूलक कार्य है जिसे स्वाभाविक परिस्थितियों में पूर्ण किया जाता है, यह कथन है। ए ऑप्शन है स्टीवेंसन का, बी ऑप्शन है किलपैट्रिक का, सी ऑप्शन है वलार्ड का, डी ऑप्शन है डीवी का। तो ए ऑप्शन जो बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोजेक्ट विधि के जन्मदाता हैं। ए ऑप्शन है किलपैट्रिक, बिल्कुल करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? किलपैट्रिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रोजेक्ट विधि का सोपान नहीं है? ए ऑप्शन है योजना अनुसार कार्य करना, बी ऑप्शन है कार्य का मूल्यांकन करना, सी ऑप्शन आंकड़े एकत्र करना, डी ऑप्शन है परिस्थिति उत्पन्न करना, सी ऑप्शन इसका जो बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समस्या समाधान विधि का सबसे मुख्य उद्देश्य है। ए ऑप्शन है जीवन में आने वाली समस्याओं के लिए तैयार करना, बी ऑप्शन है समस्या हल करना, सी ऑप्शन है स्थायी ज्ञान, डी ऑप्शन है कुछ कहा नहीं जा सकता। तो ए ऑप्शन जो है बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समस्या समाधान एक ऐसी रूपरेखा है जिसमें सृजनात्मक चिंतन तथा तर्क होते हैं, यह कथन किसके द्वारा कहा गया है? तो यह कथन कहा गया बेलार्ड जी के द्वारा। बेलार्ड जी ने कहा समस्या समाधान एक ऐसी रूपरेखा है जिसमें सृजनात्मक चिंतन तथा तर्क होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समस्या समाधान विधि के सोपान में शामिल हैं। ए ऑप्शन है तथ्यों का एक एकत्रीकरण, बी ऑप्शन है समस्या का चयन, सी ऑप्शन है तथ्यों का विश्लेषण, डी ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो डी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा योजना विधि का सिद्धांत नहीं है? तो डी ऑप्शन इसका जो है परिवर्तन का सिद्धांत जो है योजना विधि का सिद्धांत नहीं होता है। उपयोगिता तक का सिद्धांत, सहकारिता का सिद्धांत, अनुभव का सिद्धांत योजना विधि के सिद्धांत हुआ करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से अनुदेशात्मक उद्देश्यों की विशेषता नहीं है? तो बहुत संकुचित, अति विशिष्ट, व्यवहारिक, ये सभी अनुदेशात्मक उद्देश्यों की विशेषता होती है। आदर्श जो है अनुदेशात्मक उद्देश्यों की विशेषता नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी मनोवैज्ञानिक विधि है? तो वो है व्याख्यान विधि। ओके, प्रयोगशाला विधि और समस्या समाधान विधि ये अमो अमनोवैज्ञानिक विधि नहीं है, व्याख्यान विधि जो है अमनोवैज्ञानिक विधि होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैज्ञानिक विधि के निर्माण का आधार है। तो वैज्ञानिक विधि के निर्माण का आधार क्या है? तो वो है आगमन निगमन विधि जो है वैज्ञानिक विधि के निर्माण का आधार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित दार्शनिकों में कौन निगमन विधि का अनुयायी है? तो वो है अरस्तु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित दार्शनिकों में कौन आगमन विधि का अनुयायी है? तो वो है बेकन नामक वैज्ञानिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विज्ञान मेलों का आयोजन किया जाता है। तो ए ऑप्शन है विज्ञान विषय के प्रति जागरूकता फैलाने के लिए, बी ऑप्शन है विज्ञान में मेधावी छात्रों का पता लगाने के लिए, सी ऑप्शन है छात्रों के संप्रत्ययों और प्रक्रिया को चलित प्रतिमानों की सहायता से समझने के लिए, डी ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो इसका जो डी ऑप्शन है बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैज्ञानिक विधि के सोपानों का सही क्रम है। तो सही क्रम है समस्या, परिकल्पना, प्रयोग और निष्कर्ष। पहले समस्या दिखाई देती है, फिर उसकी परिकल्पना करते हैं, फिर उस पर प्रयोग किया जाता है, फिर एक रिजल्ट निकल कर आता है। ये वैज्ञानिक विधि के सोपानों का सही क्रम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विज्ञान पत्रिका और विज्ञान समाचार पत्र ज्ञान का स्रोत है। प्राथमिक स्रोत, तृतीयक स्रोत, द्वितीयक स्रोत। तो विज्ञान पत्रिका और विज्ञान समाचार पत्र का स्रोत क्या है? तो ये है द्वितीयक स्रोत होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विक्रम साराभाई सामुदायिक केंद्र स्थित है। तो ये अहमदाबाद में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, होशंगाबाद विज्ञान प्रशिक्षण परियोजना कब शुरू की गई थी? तो 1973 में इसे शुरू किया गया था। ओके, तो ये था हमारा आज का कर वो सॉरी आज का CTET 2020 के EVS का बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो। अगर आपको अच्छा लगा है तो जल्दी से लाइक कर लो, सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर लो। और आपकी जो कोई क्वेश्चन हो, क्वेरी हो तो उसे कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिए जिसका आंसर आपको दिया जा सके। ओके, एंड आप हमारे social media account Facebook, Instagram, TikTok, Helo app पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। डेली मोशन, शेयरचैट, ट्विटर अगर आप यूज़ करते हैं तो वहाँ पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको सभी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। एंड अगर आपको ऑडियो रिवीजन करना है तो खबरिया पर जाइए, तैयारी beginners की सर्च कीजिए, वहाँ फॉलो कीजिए और ऑडियो रिवीजन ज़रूर से करते रहिएगा, आपका काफ़ी बेनिफिट होगा, मेक श्योर। ओके, और आपको क्या करना है, घर पे रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिए, अपने परिवारजनों के स्वास्थ्य का ख्याल रखिए बहुत अच्छे से, और घर पे रहिए, डिस्टेंस में रहिएगा।
और पढ़ते ज़रूर रहिएगा, अपनी तैयारी करते रहिएगा और खुश रहिएगा। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो वॉच करने के लिए। आगे बढ़ते रहिएगा। एक बार फिर से थैंक यू। सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, वीडियो को शेयर भी कीजिएगा।